Sports bulletin. Neeraj Chopra Diamond League खिताब बरकरार रखने में असफल रहे, यूजीन में दूसरे स्थान पर रहे। नीरज चोपड़ा ने अपने लिए इतने ऊँचे मानक स्थापित किए हैं कि प्रतिष्ठित डायमंड लीग में सम्मानजनक दूसरे स्थान पर रहना भी निराशा जैसा लगता है। 16 सितंबर 2023 शनिवार को यूजीन में नीरज चोपड़ा का दिन नहीं था क्योंकि वह अपना डायमंड लीग खिताब तिरासी दशमलव आठ शून्य मीटर के सर्वश्रेष्ठ प्रयास के साथ बरकरार रखने में असफल रहे। चेक पावर थ्रोअर जैकब वडलेज चौरासी दशमलव दो चार मीटर के बाद दूसरे स्थान पर रहे। वडलेच ने अपने पहले ही थ्रो में बढ़त ले ली और चौरासी दशमलव दो चार मीटर के साथ समापन किया क्योंकि नीरज सहित बाकी क्षेत्र ने उन्हें कभी खतरा नहीं दिया। नीरज का तिरासी दशमलव आठ शून्य मीटर का सर्वश्रेष्ठ प्रयास दूसरे दौर में आया। नीरज चोपड़ा का सीजन अभी खत्म नहीं हुआ है। अब वह एशियाई खेलों के लिए हांगझू जाएँगे जहाँ उनका सामना पाकिस्तान के अरशद नदीम से होगा। नोवाक जोकोविच ने रिकॉर्ड चौबीसवें ग्रैंड स्लैम के लिए अपना चौथा यूएस ओपन खिताब अपने नाम किया। नोवाक जोकोविच ने यूएस ओपन में अपना चौबीसवां ग्रैंड स्लैम खिताब जीता और मार्गरेट कोर्ट के रिकॉर्ड की बराबरी की। 36 वर्षीय सर्बियाई खिलाड़ी की जीत ने उनके प्लेसमेंट, कोर्ट कवरेज और शिल्प कौशल को प्रदर्शित किया। जोकोविच की अपने खेल के सूक्ष्म और स्थूल दोनों पहलुओं पर ध्यान केंद्रित करने की क्षमता उनकी लंबी उम्र की कुंजी रही है। अपनी उम्र के बावजूद वह युवा खिलाड़ियों के साथ प्रतिस्पर्धा करना जारी रखते हैं और शीर्ष पर बने रहने के लिए लगातार खुद को नया रूप देते हैं। यूएस ओपन के फाइनल में डेनियल मेदवेदेव ने अपने पैर या फेफड़े नहीं खोए, रूसी ने अप्रत्याशित त्रुटियों से खून बहाया। प्रीमियर लीग, मैन यूनाइटेड को घरेलू मैदान पर ब्राइटन ने हराया। मैनचेस्टर यूनाइटेड की मुश्किलें तब और बढ़ गई जब ब्राइटन ने शनिवार को प्रीमियर लीग मुकाबले में ओल्ड ट्रैफर्ड में तीन से एक से आश्चर्यजनक जीत हासिल की। एरिक टेन हैग की टीम को पहले हाफ में पूर्व यूनाइटेड फॉरवर्ड डैनी वेलबेक के गोल से झटका लगा। इसके बाद दूसरे हाफ में पास्कल ग्रॉस और जोआओ पेड्रो ने गोल किए, जिससे ब्राइटन की बढ़त बढ़ गई। क्लब के लिए हैनिबल मेजबरी का पहला गोल यूनाइटेड के लिए कोई सांत्वना नहीं था, जो अंतिम सीटी बजते ही निराश हो गया था। इस सीजन में पहले से ही पाँच लीग खेलों में तीन हार के साथ यूनाइटेड बारहवें स्थान पर है। वह मैदान के अंदर और बाहर उथल-पुथल में एक क्लब दिख रहा है।
मैक्स वेरस्टैपेन ने इटालियन जीपी में लगातार दसवीं फॉर्मूला वन जीत का दावा किया। मैक्स वेरस्टैपेन ने मोजा में रेड बुल के प्रदर्शन में इटालियन ग्रां प्री में शीर्ष पर आने के बाद रविवार को रिकॉर्ड तोड़ लगातार दसवीं फॉर्मूला वन रेस जीती। उत्तरी इटली में एक खूबसूरत दिन पर मौजूदा विश्व चैंपियन वेरस्टैपेन का दबदबा रहा, जिससे फेरारी के प्रशंसक निराश हो गए। वेरस्टैपेन के साथी सर्जियो पेरेज घरेलू उम्मीद और पोलसीटर कार्लोस सैंज से आगे दूसरे स्थान पर रहे। स्पैनियार्ड सैंज ने 11 सेकंड से अधिक समय पहले तीसरे स्थान को पार कर लिया, जो ड्राइवरों की चैंपियनशिप के भगोड़े नेता वेरस्टैपेन की शक्ति का विरोध करने में असमर्थ था। वेरस्टैपेन ने ड्राइवर स्टैंडिंग के शीर्ष पर टीम के साथी सर्जियो पेरेज पर अपनी बढ़त 145 अंकों तक बढ़ा दी और यह भी सुनिश्चित किया कि रेड बुल ने इस सीजन में कई जीपी से 14 जीत के साथ अपना सही रिकॉर्ड बनाए रखा। भारत ने श्रीलंका को 10 विकेट से हराकर आठवीं बार एशिया कप का खिताब जीता। मोहम्मद सिराज ने सीम और स्विंग गेंदबाजी का जादुई जादू दिखाते हुए 21 रन देकर 6 विकेट लिए, जिससे भारत ने श्रीलंका को 10 विकेट से हराकर पाँच साल के अंतराल के बाद एशिया कप खिताब जीता। यह भारत का आठवां एशिया कप खिताब था व गेंद शेष रहने के मामले में वनडे में उनकी सबसे बड़ी जीत दो सौ तिरसठ गेंद भी थी। सिराज के आश्चर्यजनक प्रयास से गत चैंपियन श्रीलंका 50 रन पर ढेर हो गया। भारत ने लक्ष्य का पीछा करने के लिए पलक नहीं झपकाई, क्योंकि शुभमन गिल 27 और ईशान किशन 23 ने केवल 6.1 ओवर में यह काम पूरा कर दिया। यह सब तब शुरू हुआ जब श्रीलंका ने भारी बादल छाए रहने के बावजूद टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया। उनके स्पेल ने सुनिश्चित किया कि श्रीलंका ने केवल 15.2 ओवर ही बल्लेबाजी की और यह भारत के खिलाफ उनका सबसे कम वनडे स्कोर भी था। तेज गेंदबाज एकदिवसीय इतिहास में एक ओवर में चार विकेट लेने वाले केवल चौथे गेंदबाज बन गए और उन्होंने एकदिवसीय मैचों में केवल 16 गेंदों में सबसे तेज पाँच विकेट लेने के मामले में पूर्व लंकाई तेज गेंदबाज चामिंडा वास की बराबरी कर ली। सिराज ने श्रीलंका के खिलाफ सर्वश्रेष्ठ एकदिवसीय आंकड़े को भी ध्वस्त कर दिया, जो पहले पाकिस्तान के दिग्गज तेज गेंदबाज वकार यूनिस के पास था 1990 में शारजाह में 26 रन पर छह विकेट। हार्दिक पंड्या ने तीन विकेट तीन बटा तीन लेकर लंकाई पारी के बचे हुए टुकड़ों को समेटा। बीएनटी की खास पेशकश।